नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। mukhyamantri yuva swarojgar yojana की शुरुआत उत्तर प्रदेश राज्य की बेरोजगारी की समस्या को कम करने और उत्तर प्रदेश के युवाओं को अपने पैरों पर खड़े करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा शुरू किया गया एक योजना है, जिसके अंतर्गत यहाँ पर उत्तर प्रदेश के युवा बेरोजगारों को रोजगार प्रदान करने के लिए 25 लाख रुपए तक की आर्थिक मदद प्रदान की जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर युवा स्वरोजगार योजना के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं एंड यहाँ पर क्या-क्या एलिजिबिलिटी होने वाला है। दोस्तों यहाँ पर वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपकी ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर वीडियो में हम सबसे पहले बात करते हैं uttar pradesh mukhyamantri yuva swarojgar yojana की एलिजिबिलिटी यानी कि पात्रता के बारे में, क्या क्या एलिजिबिलिटी होता है, जिसके बाद हम यहाँ पर uttar pradesh mukhyamantri yuva swarojgar के लिए यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो पहला एलिजिबिलिटी निकल के आता है वो ये कि आप उत्तर प्रदेश के स्थायी निवासी होने चाहिए, यानी कि आपका जो निवास स्थान है, निवास प्रमाण पत्र आपका होगा वो उत्तर प्रदेश का होना चाहिए। एंड यहाँ पर जो दूसरा पात्रता के लिए निकल के आता है एलिजिबिलिटी वो ये है, उत्तर प्रदेश की mukhyamantri yuva swarojgar yojana के लिए आवेदक बेरोजगार होना चाहिए, यानी कि आप यहाँ पर किसी भी तरीके से जॉब पर नहीं होने चाहिए। एंड यहाँ पर दोस्तों तीसरा जो एलिजिबिलिटी निकल के आता है वो ये है कि उत्तर प्रदेश की mukhyamantri yuva swarojgar yojana में आवेदकर्ता की आयु 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए, यानी कि जो आपका इसमें एज लिमिट होगा वो 18 से 40 के बीच में ही होना चाहिए, तभी आपको इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा आप इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों अब चौथे एलिजिबिलिटी की बात करें तो उत्तर प्रदेश की mukhyamantri yuva swarojgar yojana में आवेदकर्ता किसी भी बैंक में डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर पांचवें एलिजिबिलिटी की बात करें, उत्तर प्रदेश की mukhyamantri yuva swarojgar yojana में आवेदक करने वाला उम्मीदवार कम से कम 10वीं या हाई स्कूल पास होना चाहिए, यानी कि आप कम से कम कुछ भी हो यहाँ पर हाई स्कूल पास होने चाहिए, इसके बाद ही आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आप पूरी तरीके से यहाँ पर अशिक्षित हैं तो आप इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर छठवें यहाँ पर एलिजिबिलिटी की बात करें तो उत्तर प्रदेश की इस योजना में आवेदन करने वाला उम्मीदवार पहले से इस तरह की किसी योजना का लाभ ना उठा रहा हो, यानी कि आप कोई भी इस तरीके के और यूपी गवर्नमेंट की योजना का लाभ नहीं उठा रहे होंगे तभी आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं, अन्यथा आप इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर ज़रूरी दस्तावेज, यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट होगा हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट इसके लिए देना होगा। दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहला ज़रूरी डॉक्यूमेंट निकल के आता है वो ये है जन्मतिथि प्रमाण पत्र, यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको ज़रूर से ज़रूर देना होगा। एंड यहाँ पर जो दूसरा निकल के आता है डॉक्यूमेंट वो ये कि आपका खुद का आधार कार्ड होना अनिवार्य है। एंड यहाँ पर आपका वोटर आईडी कार्ड भी होना चाहिए, यानी कि यहाँ पर आपको अपना जन्म प्रमाण पत्र, Aadhaar card and voter ID. And यहाँ पर अगला जो निकल के आता है वो ये कि आपका जो स्थायी निवास है वो उत्तर प्रदेश होना चाहिए, जो कि मैंने यहाँ पर पहले ही आपको बता दिया है। एंड यहाँ पर अगला आवेदनकर्ता की शैक्षणिक योग्यता है, यानी कि आप कम से कम हाई स्कूल पास होने चाहिए। एंड यहाँ पर जो अगला निकल के आता है वो ये कि उसका प्रमाण पत्र का भी होना आवश्यक है, यानी कि आपका हाई स्कूल का जो प्रमाण पत्र होगा रिजल्ट वो भी होना आवश्यक है, वो भी वहाँ देना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर अगला बात करते हैं तो जाति प्रमाण पत्र, अगर आप यहाँ पर जनरल नहीं है तो ऐसे में आपका जाति प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। एंड यहाँ पर आपके बीपीएल राशन कार्ड की एक जेरोक्स कॉपी भी होनी चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना 2021 के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा, आपको उस लिंक पर चले आना है। जिसके बाद आप यहाँ पर यूपी गवर्नमेंट के ऑफिशियली उद्योग एवं उद्यम प्रोत्साहन निर्देशालय के यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, जहाँ पर आप लोगों को पहला ही देखने के लिए मिलेगा ऑप्शन मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना। आप लोगों को इस पर सिंपली चले आना है। एंड जिसके बाद आप लोगों को यहाँ पर दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण, पंजीकृत उपयोगकर्ता लॉगिन। तो आप लोगों को यहाँ पर नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण कराना है तो इस पर आप लोगों को टैप कर देना है। जिसके बाद आप लोगों को यहाँ पर सिंपल से कुछ बेसिक डिटेल पूछे जाएंगे। यहाँ पर योजना, नाम, जन्मतिथि, पिता का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल, राज्य, जिला यहाँ पर भर के कैप्चर नीचे इंटर कर देना है। यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है, जिसमें कि आपको यहाँ पर योजना में मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना उत्तर प्रदेश इसका चयन कर लेना है। एंड आपको यहाँ पर सारी बेसिक डिटेल को इंटर कर देना है। तो फॉर्म को फिलअप कर देने के बाद जब आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पॉपअप आ जाएगा, जहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जिसके बाद आप लोगों के सामने एक मैसेज आ जाएगा जहाँ पर लिखा हुआ आएगा सक्सेस रिकॉर्ड सेव। यहाँ पर यूज़र नेम हमारा मिल गया एंड यहाँ पर पासवर्ड मिल गया है। अब दोस्तों इसे हमें यहाँ पर स्क्रीनशॉट के जरिए अपने फ़ोन में सेव कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका यहाँ पर स्टेटस अभी कहाँ तक पहुँचा है। दोस्तों यहाँ पर अपनी आवेदन की स्थिति जानने के लिए आपको यहाँ पर अपना आवेदन नंबर जो आपने अभी अभी स्क्रीनशॉट के जरिए यहाँ पर अपने फ़ोन में लास्ट में सेव किया है उसे यहाँ पर इंटर कर देना है। यहाँ पर अपने आवेदन की स्थिति आप जान सकते हैं कि कहाँ तक पहुँचा है। दोस्तों यहाँ पर आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक एंड नीचे comment करके हमें ज़रूर बताएं। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।